कैसी लगी? आगे स्वाद।
Hello everyone, welcome to the morning update. जल्दी से एक अपडेट ले लेते हैं। कल बिटकॉइन में बहुत तेज़ी से गिरावट आई है, बहुत ज़ोरदार गिरावट आई है एंड काफ़ी लोग यहाँ पे लिक्विडेट हो गए, काफ़ी लोगों ने लॉस लिया। उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे क्या रीज़न था इस गिरावट का एंड ये गिरावट कब तक कंटिन्यू कर सकती है, उन सब के बारे में भी हम बात करेंगे।
First time.
सबसे पहले हम रीज़न देख लेते हैं। तो there were multiple reason, but मेरे हिसाब से मेन था कि यहाँ पे मैनिपुलेशन कराई गई, लॉन्ग्स को लिक्विडेट कराया गया। एंड उसका सबसे बड़ा उदाहरण हमारे पास ये है कि जो न्यूज़ थी कल वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश थी, तो या तो ये हुआ होगा कि एल सल्वाडोर में रूमर को बाई किया गया एंड यहाँ पे न्यूज़ को सेल ऑफ किया गया। इसके बाद बाद हमने देखा कि एस सी सी ने कॉइन बेस की साइड एक सू करने का नोटिस जारी करा है, मतलब कि हम तुम पे केस करेंगे क्योंकि क्रिप्टो लेंडिंग प्रोग्राम के अगेंस्ट है वो। इसके साथ साथ हमने देखा कि यूएस मार्केट में भी एक बहुत बड़ी डिप आई है, लेकिन यूएस मार्केट में जब भी डिप आती है हम देखते हैं कि इसको वापस खींच लिया जाता है वापस। तो यहाँ पे डोंट वरी, यूएस की गवर्नमेंट इसको वापस खींचने का पूरा ट्राई करेगी एंड वहाँ से मार्केट वापस ग्रीन हो जाएंगे। बट यहाँ पे हमें तो क्रिप्टो मार्केट पे ध्यान देना है। तो क्रिप्टो मार्केट में कल एक बहुत बड़ी मैनिपुलेशन देखने को मिली हमें, फाइव एक्स फोर एक्स वाले लोग भी यहाँ पे लिक्विडेट हो गए हैं। तो यहाँ पे गाइज हमें एक चीज़ इससे सीखनी है कि हमेशा स्टॉप लॉस रखना है, किसी भी ट्रेड से इमोशनली अटैच नहीं होना है। साथ ही साथ हमें कभी इतना पैसा नहीं इन्वेस्ट करना है जो कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते लूज़ करना, क्योंकि मार्केट इज़ वेरी अनप्रिडिक्टेबल। हम तीन चार दिन से काफ़ी बड़ा पैसा बना रहे हैं मार्केट में, काफ़ी सारा हम लोगों ने बनाया एंड कल के ट्रेड में हमने ऑलमोस्ट आधा उसमें से लूज़ कर दिया। तो इट्स स्टिल अ ओवरऑल प्रॉफिट, लेकिन आपको अपना रिस्क मैनेज करना सीखना चाहिए। स्टॉप लॉस फॉर एग्जांपल मैं, मैं भी ए डी ए के ट्रेड में लिक्विडेट हुआ, बट वो मेरा आइसोलेटेड ट्रेड था, इसीलिए पूरा का पूरा मेरा फ्यूचर्स का पोर्टफोलियो नहीं लिक्विडेट हुआ, क्योंकि इतनी बड़ी डिप तो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। दो तीन मिनट के अंदर ये आई एंड लिक्विडेट करके चली गई। मैंने ए डी ए के अलावा बी एन बी एंड आवे में ट्रेड ओपन किया था एंड उनमें हमने स्टॉप लॉस लगाया था, थोड़ा सा लॉस हुआ एंड हम वहाँ पे जल्दी से निकल गए। लेकिन ए डी ए में मैं भी लिक्विडेट हुआ, दैट वाज माई मिस्टेक कि इमोशनली अटैच हो गया था मैं उस ट्रेड से। बाकी तो यहाँ पे अब से यू गाइस शुड रिमेंबर कि don't invest the money you can't afford to lose. काफ़ी मैसेजेस आए कि मैंने अपना कॉलेज का फ़ीस, अपना लोन लेके लगाया, ये सब चीज़ें करी। तो यार पहले भी मना करा है हमने कि स्टॉक मार्केट में तक मत करो ऐसा, क्रिप्टो मार्केट तो बहुत ही रैंडम चीज़ है, यहाँ पे आप देख रहे हो क्या होता है। तो इसलिए ये एक सबक की तरह रखो, डोंट इन्वेस्ट, लालच में मत आओ, ग्रीड में मत आओ, start booking profits and don't invest the money you can't afford to lose. अभी मेरी क्या स्ट्रैटेजी है, कल हमने डिप बाइंग करी, दो हमने जोन्स बना रखे थे, तो this was the first zone, this is the second zone जहाँ पे मेरा डी सी ए वाला जोन है जहाँ पे मैं बाइंग करूँगा। कल हमने बाइंग कर ली थी थोड़ी सी, अभी हमारे पास फियाट बचा हुआ है थोड़ा कम है लेकिन बचा हुआ है। I will be booking profits on some alts जो कि लो कैप ऑल्ट्स हैं, जहाँ पे मैं, मैंने ग्रे, ग्रेव जोन्स पे बाइंग करी थी एंड अब मैं वहाँ पे प्रॉफिट में हूँ। इतने बड़े डिप के बाद भी हम इन वेरी मच प्रॉफिट, मतलब सिक्स सेवन एक्स प्रॉफिट था, तो अभी भी हैं हम उसमें प्रॉफिट में। तो I book some profit on that क्योंकि वो वाले ऑल्ट बहुत जल्दी गिरेंगे एंड वहाँ से हम अच्छा निकाल पाएंगे। For example I booked some profit on Luna. Luna में मैंने थोड़ा सा प्रॉफिट लिया, पूरा नहीं, फिफ्टी परसेंट मैंने सेल किया अपना। थोड़ा मैंने एफ टी टी में लिया है क्योंकि बहुत रीसेंट एंट्री थी मेरी। इसके बाद मैंने नियो में लिया है जो कि मैंने इन जो कि बहुत ज़्यादा बेरिश हो जाता है इन टाइम्स में। उसके बाद हमने डॉट में थोड़ा सा प्रॉफिट बुक किया है, यूनी में आई बुक सम प्रॉफिट, तो और केक में आई बुक सम प्रॉफिट। तो इन सब चीज़ों में मैंने प्रॉफिट बुक किया है ताकि I have some fiat to be ready, ठीक है। इन सब में फियाट में रेडी रहूँगा थोड़ा सा। And I will be investing in major alts, major alts जो कि बहुत सॉलिड ऑल्ट्स हैं, जब वो अच्छी डील में आते हैं। अभी तो मैं वेट कर रहा हूँ सेकेंड फेज़ का, अगर ये डिप कंटिन्यू करती है तो we have a second phase. वो जब स्टार्ट होगी जब थ्री थाउजेंड डॉलर्स ब्रेक करेगा इथीरियम, अगर थ्री थाउजेंड डॉलर्स ब्रेक करता है इथीरियम। इस साइड इस टाइम पे फ्यूचर्स में ट्रेड करना थोड़ा सा रिस्की है। You don't know where the market is going, ऊपर नीचे कहीं भी जा सकता है। इस टाइम कोई भी इंडिकेटर ढंग से काम नहीं करेगा। अगर हम इस टाइम एम ए सी डी भी देखें तो एम ए सी डी भी इस टाइम हमें ढंग से यही बोल रहा है कि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा गिरेगा एंड यहाँ पे market will be bearish according to M A C D. तो अभी market is very very unpredictable, ठीक है। M A C D is does not work too much in crypto. तो अभी थोड़ा सा आप होल्ड ऑफ करके चलो, ठीक है। सेव सम फियाट नाउ, अब फियाट थोड़ा सा बचा के साइड में रखो। कल हमने डिप बाइंग करी and now we will be buying some more जब ये नीचे गिरेगा मार्केट, ठीक है। तो यहाँ पे इस जोन पे I think this should be the last zone जहाँ तक गिरता है, क्योंकि लगातार इतने बड़े डिप नहीं आते हैं। थोड़ा सा तो उठेगा एंड वहाँ पे आपको फिर स्टॉप लॉस के साथ बाइंग करनी है, क्योंकि market will be depending on a lot of factors right then and ये ब्रेक होगा तो बहुत बड़ी डिप हमें देखने को मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट इस टाइम क्या है हमारे लिए? सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पास इस टाइम ये है कि हम वीकली में ना टर्न हो बेयरिश। तो वीकली में अभी हमारा क्या हाल है? वीकली में अगर हम देखें तो इतनी बड़ी हमें कैंडल दिख रही है एंड इसमें जो हमारा मेन सपोर्ट है इस टाइम पे वो हमारा फोर्टी एट थाउजेंड से forty six thousand nine hundred के जोन्स में है। तो ये वाला सपोर्ट हमें मेंटेन करके चलना है एंड होपफुली इसके ऊपर हमारी वीकली कैंडल क्लोज होगी। अगर इसके नीचे क्लोज होती है then you can turn bearish and उसके बाद फिर हम शॉर्टिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड चेंज हो जाएगा। इसके बाद हम डेली में देखें कि क्या सीन है। तो डेली में हम ऑलरेडी यहाँ पे बेरिश हो गए हैं क्योंकि हमने एम ए ब्रेक कर दिया है, but two hundred daily M A still on the line कि अगर ये इस दिन के एंड में ब्रेक होता है तो we are going to see some bearish moves. Last time हमारे पास ट्वेंटी एम ए था इसको सपोर्ट करने के लिए एंड यहाँ पे हमारे पास टू हंड्रेड एम ए था जो ब्रेक हुआ था, लेकिन ट्वेंटी एम ए ने सपोर्ट करके इसको ले आया था वापस। तो वो चीज़ अब मिस हो जाएगी हमारे पास। हमारे पास फोर्टी टू के फोर्टी के का जोन है जो अल्टीमेट सपोर्ट है इस टाइम पे, तो वहाँ को हम ब्रेक ना करें तो बेटर है। तो we will wait and see अब फोर्टी टू फोर्टी के वाले जोन से प्ले आउट का क्या करेगा होगा। अगर वहाँ से प्ले आउट अच्छा होता है तो we will be buying some more and वहाँ से हम गिर जाते हैं तो we will be booking profit on the dip buys जो हमने ग्रेव जोन्स पे बाई करे थे। तो that is the plan right now. I hope you guys traded safe yesterday, आपका ज़्यादा लॉस ना हुआ हो। एंड लाइक कर देना वीडियो को if you like the update. I will see you in the next one.